So students, आज का जो टॉपिक होगा हमारा वो है how to teach poetry. How to teach poetry, कविता कैसे पढ़ाई जाए। How to teach poetry in English. आज का जो टॉपिक है वो है how to teach poetry in English. Although there is no panacea कि मैं आपको 30 मिनट में ये बता दूं कि पोएट्री कैसे पढ़ाई जाती है, 30 मिनट में ये नहीं बताया जा सकता कि हाँ पोएट्री को आप पूरी तरह से कैसे पढ़ा सकते हैं। फिर भी कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट्स पोएट्री के मैं आपको आज बताऊंगा जो आपकी मदद करेंगे when you are teaching poetry in your class, whenever you will be teaching poetry in your class. सबसे पहली चीज जो आपको जहन में रखनी है अपने, सबसे पहली चीज वो ये है कि प्रोज इज फॉर माइंड और इंटेलेक्ट। प्रोज जो होता है वो मस्तिष्क या इंटेलेक्ट के लिए है। Prose is for the mind और intellect and poetry is for the heart. Poetry हृदय के लिए है। Poetry is all about emotions. Poetry पूरी तरह से इमोशंस की बात करती है। इस बात का विशेष ध्यान रखना है। मैंने पिछली बार भी कहा था कि अगर आप कुछ चीजें सीखें, कुछ बेसिक सीखें इन क्लासेस से, तो भी इन क्लासेस का इंपॉर्टेंट बढ़ता है। तो सबसे पहली चीज जो आपको समझनी है, प्रोज इज फॉर इंटेलेक्ट और mind and poetry is for the heart. Poetry heart के लिए है। Poetry is all about emotions. फिर जैसे मैंने पिछली बार आपसे कहा था, इस बार भी आपसे एक प्रश्न पूछता हूं और वहीं से शुरू करता हूं। क्या आपने कभी सोचा कि what is the basic difference between prose and poetry? क्या आपने कभी यह सोचा कि what is the basic difference between prose and poetry? क्या आपने ये भी कभी ये सोचा कि प्रोज पोएटिक हो सकता है, प्रोज पोएटिक हो सकता है, या पोएट्री प्रोजेइक हो सकती है? तीन प्रश्न। पहला, what is the basic difference between prose and poetry? दूसरा, can prose be ever poetic? और तीसरा, can poetry ever be prosaic? ध्यान से सोचिएगा इन प्रश्नों के बारे में। अगर आप इन प्रश्नों के बारे में सोचेंगे तो आपको प्रोज, पोएट्री, इन सारी चीजों की समझ विकसित होगी। और किसी भी चीज को समझना बेहद जरूरी है अगर उसमें हमें आगे बढ़ना। प्रोज, प्रोजेइक होता है, पोइटिक हो सकता है या नहीं? पोएट्री पोइटिक होती है, प्रोजेइक हो सकती है कि नहीं? अगर प्रोज पोइटिक होगा तो कैसा होगा, अगर पोएट्री प्रोजेइक होगी तो कैसी होगी? जब आप इन प्रश्नों से जूझते हैं तब आपके दिमाग में प्रोज के प्रोज होने का कारण समझ में आता है। तब आपके मस्तिष्क में एक चित्र बनता है कविता के कविता होने का, प्रोज के प्रोज होने का या पोएट्री के पोएट्री होने का। ठीक, चलिए अब प्रश्न ये आता है कि what is poetry? We are here going to discuss how to teach poetry, लेकिन सबसे पहली चीज ये आती है what is poetry? कविता है क्या, पोएट्री है क्या? चलिए आज कुछ डेफिनेशंस देखेंगे हम पोएट्री की, कुछ वर्ल्ड नोन डेफिनेशंस जिससे हमें ये समझ में आएगा कि एक्चुअली व्हाट पोएट्री इज। और जब भी हम पोएट्री की डेफिनेशंस की बात करते हैं सबसे और विलियम वर्ड्सवर्थ साहब ने कहा है कि poetry is spontaneous overflow of power. मैं फिर से दोहराता हूं, poetry is spontaneous overflow of powerful feelings. It takes its origin from emotions recollected in tranquility. थोड़ी सी कठिन लग रही होगी, मुझे पता है, इसको मैं सरल करता हूं। किसी भी चीज को सरल करने का यह तरीका है कि उसको सेंस ग्रुप्स में तोड़िए। अगर वर्ड्सवर्थ साहब की परिभाषा को आप अलग-अलग सेंस, आ, कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम थी कनेक्शन की, मैंने आपसे कहा कि अगर इस डेफिनेशन को आप अलग-अलग सेंस ग्रुप्स में तोड़ेंगे तब आपको यह डेफिनेशन सही ढंग से समझ में आएगी। पोएट्री इज स्पॉन्टेनियस ओवरफ्लो। सबसे पहली चीज, पोएट्री में स्पॉन्टेनिटी होनी चाहिए। अगर एक फ्लो नहीं है, अगर क्रमबद्धता नहीं है, अगर ऐसा लग रहा है कि पोएट्री अनायास नहीं है, सायास है, तो वो पोएट्री नहीं। Poetry must be spontaneous. The flow of a poetry must be spontaneous. तो poetry is an is a spontaneous overflow. किस चीज का? किस चीज का ओवरफ्लो भाई? Of powerful feelings. अगर फीलिंग्स पावरफुल नहीं है तो भी वो पोएट्री नहीं। तो poetry is spontaneous overflow of powerful feelings. कहां से आएंगी? It takes its origin from emotions recollected in tranquility. ऐसे इमोशंस जिसको हम रिकलेक्ट करते हैं कब? When we are in a tranquil state. जब हम ट्रैंक्विलिटी की स्टेट में होते हैं, जब हम एक अजीब सी शांति होती है, उसमें जब हम इमोशंस को रिकलेक्ट करते हैं, तब अनायास ही जो कुछ बाहर आता है वो है पोएट्री, सायास नहीं। एक हिंदी की बड़ी खूबसूरत सी परिभाषा है पोएट्री की, कवि की, वियोगी होगा पहला कवि, आह से उपजा होगा ज्ञान, उमड़कर आंखों से चुपचाप बही होगी कविता अनजान। वियोगी होगा पहला कवि, आह से उपजा होगा गान, ज्ञान नहीं गान, तो आह से उपजा होगा गान, उमड़कर आंखों से चुपचाप बही होगी कविता अनजान। तो जब आंखों से चुपचाप बहना मतलब spontaneous overflow of powerful feelings, ये है पोएट्री की definition. Poetry is spontaneous overflow of powerful feelings. It takes its origin from emotions recollected in tranquillity. एक दूसरी परिभाषा की तरफ बढ़ते हैं पोएट्री की। कुछ परिभाषाएं अलग-अलग जब हम देखेंगे तो पोएट्री का एक कॉन्सेप्ट हमारे दिमाग में बनेगा, what actually poetry is. Matthew Arnold साहब का कहना है poetry at the bottom is criticism of life, यानी जिस पीस ने लाइफ का क्रिटिसिज्म नहीं किया वो पोएट्री नहीं है। कोई भी पोएटिक पीस वही है जो, जो क्रिटिसिज्म करे, किसका? लाइफ का। Poetry at the bottom is criticism of life. तीसरी परिभाषा और बेहद महत्वपूर्ण परिभाषा है एस टी कोलरिज साहब की। एस टी कोलरिज साहब का नाम आप सबने सुना होगा, और उनकी परिभाषा एक भेद करती है, एक अंतर बताती है, what actually is the difference between prose and poetry. आखिर प्रोज और पोएट्री में अंतर क्या है? Prose, words in their best order, words in their best order. जब शब्दों को उनके सबसे बेहतर क्रम में रखा जाता है तो वो होता है प्रोज, तब बनता है गद्य। Then what is poetry? Poetry is best words in their best order. जब हम सबसे बेहतरीन शब्दों का चयन करते हैं और उनको सबसे बेहतरीन क्रम में सजाते हैं तब बनती है कविता। तो तीनों परिभाषाएं याद रखिएगा। सबसे पहला, Poetry is spontaneous overflow of powerful feelings and emotions recollected in tranquility. It takes its origin from emotions recollected in tranquility. ये याद रखना है। दूसरी चीज, poetry at the bottom is criticism of life. और तीसरी चीज, best words in their best order. Prose क्या है? Words in their best order. लेकिन poetry, best words in their best order. ये है पोएट्री। अब हम थोड़ा आगे बढ़ते हैं कि Teaching poetry in English, how it is different from teaching poetry in Hindi. किसी भी पोइटिक पीस को हिंदी में पढ़ाना और किसी इंग्लिश की पोइटिक पीस को पढ़ाना, वेयर द डिफरेंस लाइज, दोनों में अंतर क्या है देखते हैं। एक छोटा सा उदाहरण लेते हैं और उससे अंतर को समझने का प्रयास करते हैं। अगर उदाहरण हम ध्यान से समझेंगे तो हमें ये, ये समझ में आएगा कि वास्तव में where is the problem in teaching poetry in English. जब अंग्रेजी में हम किसी पोएट्री को पढ़ाते हैं तो समस्या कहां आती है। रॉबर्ट फ्रॉस्ट साहब की एक कविता आप सबने इंटरमीडिएट में पढ़ी होगी, बड़ी महत्वपूर्ण कविता है और बहुत ही इंपॉर्टेंट कविता है, आप सबने पढ़ी है इसलिए मैं वो एग्जाम्पल दे रहा हूं। और जो पोइटिक पीस है उसका नाम है stopping by woods on a snowy evening, stopping by woods on a snowy evening. और उस कविता की लाइंस हैं, the woods are lovely dark and deep, but I have promises to keep and miles to go before I sleep and miles to go before I sleep. The woods are lovely dark and deep, but I have promises to keep and miles to go before I sleep and miles to go before I sleep. ठीक है, पढ़ लिया हमने, पढ़ा दिया, क्यों नहीं आया मजा? बड़ी बेहतरीन लाइन थी, woods are lovely dark and deep, but I have promises to keep and miles to go before I sleep and miles to go before I sleep. क्यों मजा नहीं आया? Because we are not, we are not entuned with the emotions of these lines. We are not entuned. हमारी फ्रीक्वेंसी इस लैंग्वेज की फ्रीक्वेंसी से उस ढंग से मैच कर ही नहीं पा रही। लेकिन अगर मैं इसी कविता का हिंदी ट्रांसलिटरेशन जो हरिवंश राय बच्चन साहब ने किया है वो आपसे कहूं तो सुनिए। गहन सघन मनमोहक वनतरु मुझको आज बुलाते हैं, गहन सघन मनमोहक वनतरु मुझको आज बुलाते हैं, किंतु किए जो वादे मैंने याद मुझे वो आते हैं, अभी कहां आराम बदा यह मूक निमंत्रण छलना है, अरे अभी तो मीलों मुझको, मीलों मुझको चलना है। सेम लाइंस, केवल ट्रांसलिटरेशन है, लेकिन वही lines, woods are lovely dark and deep but I have promises to keep and miles to go before I sleep, वो फील नहीं दे रहा है जो फील गहन सघन मनमोहक वनतरु मुझको आज बुलाते हैं, किंतु किए जो वादे मैंने याद मुझे वो आते हैं, अभी कहां आराम बदा यह मूक निमंत्रण छलना है, अरे अभी तो मीलों मुझको, मीलों मुझको चलना है।
इसमें आपकी फीलिंग्स अधिक जुड़ रही हैं। और मैंने आपसे पहले भी कहा, poetry is all about feelings, poetry is all about emotions, it must pierce the heart. और अगर आपका हृदय नहीं बेध पाई वो पंक्तियाँ, तो वो पोएट्री नहीं हो सकती, पोएट्री हो ही नहीं सकती। क्योंकि पोएट्री की ये खासियत है, poetry pierces the heart, poetry pierces the pierces the heart. Now you yourself can see the difference between teaching poetry in English language and teaching poetry in Hindi language. Poetry को हिंदी में पढ़ाना और इंग्लिश में पढ़ाने में क्या फर्क है, आप खुद समझ सकते हैं। मैंने आपको जो एग्जाम्पल दिया उससे वो चीज आपकी समझ में आएगी। जबकि मैंने इतनी आसान लाइंस चुनी थी आपके लिए, ऐसी लाइंस जो आपके इमोशंस से अटैच हो सकती थी, स्टिल दे आर डिफिकल्ट। इसके बाद भी वो लाइंस डिफिकल्ट थी। एक चीज और याद रखनी है, if the poem is not appealing you, it will never appeal the students. अगर कविता आपके हृदय को नहीं बेध पाई, अगर कविता आपके हृदय में नहीं उतर पाई, अगर कविता को पढ़ाते समय आपके हृदय में हलचल नहीं हुई, तो बच्चों के हृदय में हलचल कभी नहीं हुई। एक टीचर एंजॉय करता है जब कविता को, तब तो यह संभावना है कि बच्चे एंजॉय करें। एक सवाल और, जब भी हम कविता पढ़ाते हैं, are we at ease while teaching English poetry? ये सोचने वाली बात है कि क्या हम कविता को पढ़ाते समय इजीनेस महसूस करते हैं, इजीनेस फील करते हैं? अगर करते हैं तो ठीक है, तब यह संभावना बनती है कि बच्चा उस कविता को समझेगा। But if we are not at ease while teaching poetry, it is impossible that students are going to get anything from that poetry. If we are not at ease, the students won't enjoy the poem ever. समझने वाली बात है। हाँ, एक और चीज, हमारे यहाँ पोएट्री पढ़ाने का एक बड़ा बेहतरीन तरीका है। जब भी इंग्लिश की कोई पोएम पढ़ाई जाती है उसका बड़ा बेहतरीन तरीका है, ध्यान से सुनिएगा। इंग्लिश की पोएम को पढ़ाते समय हम उसका प्रोजेइक ट्रांसलेशन करते हैं और वही प्रोजेइक ट्रांसलेशन बच्चों तक है। यानी हमने किया क्या, पोएट्री को प्रोज बना दिया, पोएट्री को प्रोज बना दिया और फिर उस प्रोज को बच्चों तक पहुंचा दिया।
पोएट्री को प्रोज बनाया और फिर उसे बच्चों तक पहुंचा दिया। क्या कभी भी प्रोजेइक पीस बच्चों के हार्ट्स तक को अपील करेगी? मैंने पहले ही कहा, prose never appeals the heart, it always appeals the intellect और माइंड। गलती यही हो रही है कि हम पोएटिक पीस को जब तक प्रोजेइक बनाकर बच्चों को समझाते रहेंगे, we will not be able to arouse the emotion of our students. And unless the emotions of those students are aroused, teaching poetry is useless. जैसे ही हम, बहुत महत्वपूर्ण पंक्ति है, ध्यान रखिएगा, जैसे ही हम किसी भी कविता का, किसी भी पोएटिक पीस का, किसी भी पोएट्री का प्रोजेइक ट्रांसलेशन करते हैं, कविता की उसी समय, कविता की आत्मा उसी समय मर जाए। प्रोजेइक ट्रांसलेशन हुआ नहीं कि कविता की आत्मा मरी, और जब कविता की आत्मा ही मर गई तो कविता बच्चों तक कभी नहीं पहुंचेगी। कविता बच्चों तक पहुंचे इसके लिए जरूरी है कि कविता की आत्मा जीवित रहे, और कविता की आत्मा जीवित रहे इसके लिए यह जरूरी है, इसके लिए यह जरूरी है कि हम कविता को कविता जैसा पढ़ाएं। Poetry must be taught as poetry, not as a prose. एक फ्रेज मैं बचपन से सुनता, लर्न इट बाय हार्ट। मेरे टीचर्स कहा करते थे मुझसे, लर्न इट बाय हार्ट। कभी किसी टीचर ने नहीं कहा लर्न इट बाय इंटेलेक्ट या learn it by brain, learn it by heart. आपने एक और चीज सुनी होगी, हम बच्चों से कहते हैं, हमसे भी कहा गया कि कोई कविता याद है सुनाओ। कभी किसी ने नहीं कहा कि गद्य का यह पाठ याद है सुनाओ, क्योंकि कविता सुनाने के लिए, कविता गाने के लिए है। कविता में राइम होना चाहिए, कविता की रिदम को चाहिए, राइज एंड फॉल होना चाहिए, इंटोनेशन जरूरी है, रिदम जरूरी है, फ्लो जरूरी है, पिच जरूरी है। और अगर वो चीजें ही नहीं हैं तो फिर teaching poetry is not going properly. हम कविता को सही से नहीं पढ़ा रहे हैं जिस तरह से कविता को पढ़ाई, पढ़ाया जाना चाहिए। हिंदी हमारी एल वन है, लैंग्वेज वन, कहीं का कहीं पर लैंग्वेज टू भी हो सकती है, डायलेक्ट आपकी लैंग्वेज वन होती है। तो जो हमारी लैंग्वेज वन या लैंग्वेज टू है, जब उसकी कविताओं को हम कविता जैसा नहीं पढ़ते, जब उसकी कविताओं को हम कविता जैसा नहीं पढ़ाते, तो लैंग्वेज थ्री या लैंग्वेज टू जो कि इंग्लिश है, उसकी कविताओं को कविता जैसा पढ़ाना तो कठिन है। चलिए एक और एग्जाम्पल देता हूं आपको, क्योंकि एग्जाम्पल्स बहुत जरूरी है। जितने अधिक एग्जाम्पल्स से हम किसी चीज को समझेंगे वो हमारी मदद करेगा। एक कविता है जो आप सबने पढ़ी है, चांद और कवि। देखिएगा, मान लीजिए मैंने ये कविता पढ़ाई आपको, क्लास में गए आप और आपने कहा, रात यूं कहने लगा मुझसे गगन का चांद, आदमी भी क्या अनोखा जीव होता है, उलझने अपनी बनाकर आप ही फंसता और फिर बेचैन हो जगता न सोता है, किंतु फिर भी श्रेष्ठ ठहरा आदमी ही तो बुलबुलों से खेलता कविता बनाता है। पढ़ा दिया आपने कविता, क्या पढ़ाया आपने? कभी सोचा? अगर आप क्लास में गए और इस तरह से कविता पढ़ा दी आपने तो आपने कविता पढ़ाई। आदमी भी क्या अनोखा जीव होता है, उलझनी अपने बनाकर आप ही फंसता और फिर बेचैन हो जगता न सोता है, किंतु फिर भी श्रेष्ठ ठहरा आदमी ही तो बुलबुलों से खेलता कविता बनाता है। बेधा किसी का हृदय, किसी के इमोशंस जागे, अगर नहीं जागे तो आपने कविता नहीं पढ़ाई ना। चलिए एक दूसरा तरीका देखते हैं। रात यूं कहने लगा मुझसे गगन का चांद, आदमी भी क्या अनोखा जीव होता है, उलझने अपनी बनाकर आप ही फंसता और फिर बेचैन हो जगता न सोता है, किंतु फिर भी श्रेष्ठ ठहरा आदमी ही तो बुलबुलों से खेलता कविता बनाता है, बुलबुलों से खेलता कविता बनाता है। ये दूसरा तरीका हुआ, ये दूसरा तरीका हुआ। इसमें थोड़ा सा पोएटिक हुए हैं आप। आदमी भी क्या अनोखा जीव होता है, उलझने अपनी बनाकर आप ही फंसता और फिर बेचैन हो जगता न सोता है, किंतु फिर भी श्रेष्ठ ठहरा आदमी ही तो बुलबुलों से खेलता कविता बनाता है, बुलबुलों से खेलता कविता बनाता है। मैंने कहा ना ये दूसरा तरीका। अब तीसरा तरीका देखते हैं। तीसरे तरीके से अगर हम कविता को पढ़ाएं तो क्या करेंगे? रात यूं कहने लगा मुझसे गगन का चांद, आदमी भी क्या अनोखा जीव होता है, उलझने अपनी बनाकर आप ही फंसता और फिर बेचैन हो जगता न सोता है, किंतु फिर भी श्रेष्ठ ठहरा आदमी ही तो बुलबुलों से खेलता कविता बनाता है। ये तीसरा तरीका रहा। बहुत सारे इसी तरह के तरीके हैं, लेकिन आपको तरीका वो चुनना है कि इमोशंस जागें। आपको तरीका वो चुनना है कि उस, उस सामने वाले स्टूडेंट के जिंदा रहने तक आपकी वो क्लास, आपकी वो लाइंस, आपकी वो पोएट्री जिंदा रहे। और हमारे और आपके साथ जो कविताएं आज भी जिंदा हैं उसके पीछे का कारण यही है कि उन कविता को हमारे टीचर्स ने कविता जैसा पढ़ाया था। Those poems were taught as a poem, not as a prose.
वो कविता प्रोज जैसी नहीं पढ़ाई गई थी, इसलिए वो जिंदा है हमारे साथ। और अगर उसी प्रोजेक ढंग से वो कविताएँ पढ़ाई गई होती तो वो कविताएँ हमारे साथ जिंदा न रहती। तो हमें सबसे पहला काम ये करना है कि कम से कम L1 या L2 की जो पोएम्स हैं, लैंग्वेज 1 या लैंग्वेज 2 की जो पोएम्स हैं, उनको पोएम जैसा पढ़ाया जाए। फिर उसके बाद L3 या L2 जो हमारी इंग्लिश है, उसकी पोएम्स को पोएम जैसा पढ़ाया जाए। क्योंकि जब तक हिंदी की पोएम्स को बच्चा पोएम जैसा नहीं पढ़ पाएगा, it is even impossible to think that he will go through the poems of English as poems. कभी नहीं जाएगा। पहले उसे पोएट्री पढ़ने का एक सलीका है, पहले उसे पोएट्री पढ़ने की एक आदत डेवलप हो, पहले उसके भीतर पोएट्री की समझ विकसित हो, वो बहुत जरूरी है, वो बेहद जरूरी है। ठीक, अगली चीज, what are the objectives of teaching poetry? Objective क्या है भाई? ऑब्जेक्टिव क्या है पोएट्री पढ़ाने का? जब तक हम उन ऑब्जेक्टिव्स तक नहीं पहुँच रहे हैं तो कोई फायदा नहीं है। हाँ, ऑब्जेक्टिव्स क्या है मैं बताऊँ? हमारे यहाँ बड़े बेहतरीन से ऑब्जेक्टिव हैं। जब हम हाई स्कूल में पढ़ते थे तो हमारे टीचर्स बार बार कहा करते थे कि ये छह लाइनें, ये आठ लाइनें कविता की याद कर लो, नहीं तो चार नंबर गंवा दोगे। तो कविता याद करने का, कविता को पढ़ने का अगर उद्देश्य चार अंक हैं तो बच्चा कभी भी कविता को कविता जैसा नहीं समझे। If the aim of aim and objective of a poem is to get four marks, ठीक नहीं। जब हम इंटरमीडिएट में पहुँचे तो थोड़ा सा बदलाव हुआ, जब हम इंटरमीडिएट में पहुँचे तो थोड़ा सा बदलाव हुआ। फिर यह कहा गया कविता का उद्देश्य चार अंक नहीं, कविता का उद्देश्य बढ़ चुका है। अब अब कविता का उद्देश्य हो गया है आठ से दस अंक। क्यों? क्योंकि रेफरेंस, कॉन्टेक्स्ट, एक्सप्लेनेशन भी आएगा, रेफरेंस, कॉन्टेक्स्ट और एक्सप्लेनेशन भी आएगा, और साथ ही साथ क्रिटिकल एप्रिसिएशन या सेंट्रल आइडिया आएगा। यह है उद्देश्य कविता का। हाँ है, कविता का उद्देश्य ये है कि हम कविता का रेफरेंस, कॉन्टेक्स्ट, एक्सप्लेनेशन लिख सकें। कविता का उद्देश्य ये है कि हम कविता का क्रिटिकल एप्रिसिएशन लिख सकें। कविता का उद्देश्य ये है कि हम उसका सेंट्रल आइडिया लिख सकें, लेकिन रट के नहीं, याद करके नहीं। अगर टीचर ने चार लाइन का सेंट्रल आइडिया लिखाया है तो आप साढ़े चार लाइन का सेंट्रल आइडिया अगर नहीं लिख पा रहे हैं, then you have not gone through the exact objective of teaching learning poetry. नहीं है।
अगर आप रेफरेंस कॉन्टेक्स्ट एक्सप्लेनेशन कविता का याद कर रहे हैं तो हम उद्देश्यों से वंचित। एक 2012 में एक रिसर्च हुई, एनसीईआरटी ने एक रिसर्च कराई और उस रिसर्च की कुछ फाइंडिंग्स आई। हालांकि बहुत बड़ी रिसर्च है, मैंने पढ़ी, लेकिन आपके जो सबसे काम का था उसमें रिगार्डिंग टीचिंग पोएट्री, वो मैंने वहां से चुराया। जो, अ, फाइंडिंग्स आई उसकी, उसमें बड़ी बेहतरीन सी बात आई है कि exactly what is the aim और ऑब्जेक्टिव ऑफ टीचिंग पोएट्री है, क्या एक्चुअली एम या ऑब्जेक्टिव। तो साफ-साफ लिखा है उसमें, poetry needs to be taught for appreciation. जो मैंने आपसे कुछ देर पहले कहा, जो मैंने आपसे कुछ देर पहले कहा, क्या कि क्रिटिकल एप्रिसिएशन होना चाहिए, क्रिटिकल एप्रिसिएशन की समझ आनी चाहिए बच्चे में। क्रिटिकल एप्रिसिएशन याद नहीं करना है, क्रिटिकली आप एप्रिशिएट कर सकें कविता को, यह उद्देश्य है उसका। हालांकि ये आगे की क्लासेस में है, शुरुआत की क्लासेस के उद्देश्य भी इसमें लिखे हुए हैं। Poetry needs to be taught for appreciation, enjoyment. Enjoy तो करे बच्चा। राइम्स, नर्सरी राइम्स हम एंजॉय तो करते थे कम से कम। मछली जल की रानी है, जीवन उसका पानी, हमने एंजॉय तो किया। चंदा मामा दूर के हमने एंजॉय तो किया। तो for appreciation, enjoyment and pleasure with proper feeling, and pleasure with proper feeling, proper feelings के साथ प्लेजर, सिर्फ प्लेजर नहीं। अगर फीलिंग्स नहीं है, मैंने आपसे कहा था पहले भी शुरुआत में, मैंने यहीं से शुरू किया आज का लेक्चर कि poetry is all about emotions, it must appeal the heart. ठीक, तो प्रॉपर फीलिंग्स के साथ प्लेजर है, and recitation with proper rhythm, music and sound. अभी कुछ देर पहले मैंने बात की आपसे रेसिटेशन की, आना चाहिए। If you are not able to recite the poem तो आपके उस कविता पढ़ने का कोई अर्थ नहीं है। हम लोग थे, हम लोग के, अ, शर्मा सर पढ़ाया करते थे तो वो कहते थे कि, अ, कैसे कविता सुनाओगे, तो हम लोग कहते थ्री इयर्स she grew in sun and तो कहते नहीं, ऐसे नहीं, हर कविता की एक रिदम है और उस रिदम को हमें पकड़ना होगा। तो हमको समझ में ही ना आए थ्री इयर्स she grew में रिदम क्या है, तो वो कहते थे डडा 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 डडम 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 डडम, तो हमें लगता था कहां डडा कहां डडम, इसमें कहां डडा या कहां डडम। तो जब उन्होंने बताया कि three years she grew in sun and shower, then nature said a lovelier flower on earth was never shown, तब हमें लगा अच्छा है तो डडा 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 डडम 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 डडम, तब लगा कि है रिदम है।
Three years she grew in sun and shower, then nature said a lovelier flower on earth was never shown. तो लगा कि एक रिदम है और उस रिदम को हमें समझना होगा, और अगर टीचर उस रिदम के साथ पोएट्री नहीं पढ़ाएगा तो बच्चा कभी भी उस रिदम को नहीं समझ पाएगा, क्योंकि बच्चा तो सिर्फ इमिटेट करता है। और शुरुआत में इमिटेशन अगर अच्छा हो गया, सही चीजें हमने इमिटेट करना शुरू कर दी, तो चीजें हमारे लिए आसान होती जाती हैं। ठीक, अगली चीज, selection of poems in order to achieve, achieve the above mentioned objectives. भाई ऑब्जेक्टिव हमने तय कर लिया, क्या तय कर लिया? बच्चा क्रिटिकल एप्रिसिएशन कर सके, बच्चा एंजॉय करे, बच्चा फीलिंग्स के साथ प्लेजर ले, बच्चा रिसाइट कर सके रिदम के साथ, म्यूजिक के साथ, साउंड के साथ। लेकिन इन सारी चीजों के बाद भी हमें ये जानना पड़ेगा कि क्रिटिकल एप्रिसिएशन की कविता जो है, क्रिटिकल एप्रिसिएशन के लिए भी कविता का स्तर क्या हो। भाई कक्षा दो का बच्चा इंटर वाली कविता को क्रिटिकली एप्रिशिएट नहीं कर पाएगा, आप सर के बल खड़े हो जाइए। लेकिन कम से कम जो कक्षा दो की कविता है वो अपने स्तर से उसका क्रिटिकल एप्रिसिएशन कर ले, ये भी हमारी जीत है। और अपने स्तर से कविता का क्रिटिकल एप्रिसिएशन का मतलब अगर उसको कविता की पंक्तियां पढ़ने में मजा आ रहा है तो he is appreciating that poem critically. अगर आपके पढ़ाते समय उसका इंटरेस्ट जाग रहा है तो he is appreciating critically that poem. हो रहा है क्रिटिकल एप्रिसिएशन। बिल्कुल परेशान होने की जरूरत नहीं कि वो लाइंस लिखेगा, रटेगा, नहीं। क्रम से क्रिटिकल एप्रिसिएशन, एंजॉयमेंट का स्तर भी बदलेगा। एक छोटा बच्चा कविता को उसके भावों के लिए एंजॉय नहीं करेगा, लेकिन कम से कम राइम और रिदम के लिए उस, वो बच्चा एंजॉय करे, ये हमारी जीत है। कम से कम बच्चा उन कविताओं की राइम को, रिदम को, राइज एंड फॉल को, इंटोनेशन को एंजॉय करे तो भी हमारी जीत है। वो एंजॉयमेंट है उसके लिए, वो प्लेजर है उसके लिए। वो बिना समझे भी अगर कविता को एंजॉय कर रहा है तो फीलिंग आ रही है, ये समझना जरूरी है। And recitation with proper rhythm, music and sound, वो तो बच्चा बिल्कुल वैसा ही करेगा जैसा उसके टीचर्स ने उसको पढ़ाया होगा, तो ये जरूरी है। ठीक, तो कैसी कविताएं हों? पहली चीज है प्यूपिल्स एज, एज ग्रुप के हिसाब से कविताएं होनी चाहिए, उसका चयन ऐसा होना चाहिए। आप देखेंगे नर्सरी राइम्स दूसरी होती हैं, क्लास वन टू फिफ्थ की पोएम्स दूसरी होती हैं, और क्रम से उनमें बदलाव आता है क्योंकि क्रम से बच्चे का एनवायरनमेंट बदलता है। तो बच्चे की उम्र, उसका परिवेश, उसके परिवेश से जुड़ी हुई कविताएं ही बच्चा समझ पाएगा। वो ये समझ लेगा कि हट कर बैठा चांद एक दिन माता से वह बोला, सिलवा दो मां मुझे ऊन का मोटा एक झिंगोला। वो चांद समझ रहा है, वो मां से अपनी जिद समझता है, वो ऊन का झिंगोला समझता है, इसलिए वो उस कविता का क्रिटिकल एप्रिसिएशन कर सकता है। लेकिन वहीं दूसरी तरफ Jack and Jill went up the hill to fetch a pail of water, ना उसके आसपास कोई जैक है, ना कोई जिल है, ना वाटर भरने के लिए कोई वहां इस तरह से जा रहा है, तो he can not associate his emotions with those lines. और अगर उन लाइंस के साथ वो इमोशंस को नहीं जोड़ पा रहा है तो बच्चा कविता को एंजॉय नहीं कर रहा है। और आप देखते हैं कि बच्चे की उम्र, उसका एनवायरनमेंट, उसकी लिंग्विस्टिक कैपेसिटी, हर बच्चे की लिंग्विस्टिक कैपेसिटी अलग-अलग है, हर बच्चे की लिंग्विस्टिक कैपेसिटी अलग-अलग है। ठीक, आपने देखा है कविताएं क्रम से बदलती हैं, मछली जल की रानी है, फिर उठो लाल अब आ का हट कर बैठा चांद एक दिन, कविताओं का क्रम बदलता जाता है। ट्विंकल ट्विंकल से शुरू करते हैं, रिंगा रिंगा रोजेस पे आते हैं, Humpty Dumpty sat on wall पे आते हैं, फिर कविताओं का स्तर बदलता जाता है। तो कविताओं का स्तर बच्चे की उम्र, उसका एनवायरनमेंट और उसकी लिंग्विस्टिक कैपेसिटी के हिसाब से होना चाहिए। एक और चीज हमें याद रखनी है, foreign, in a foreign language class mental age is generally ahead of their linguistic age. Mental age बच्चे की ज्यादा होती है, ठीक, लेकिन लिंग्विस्टिक एज कम होती है, क्योंकि वो भाषाई दक्षता, वो भाषाई कौशल जो दूसरी भाषा है या तीसरी भाषा है बच्चे के लिए, वो नहीं आती उसे। लेकिन मेंटल एज तो है, चीजें वो समझ सकता है। बाधा केवल एक है, ऑब्स्टिकल या हर्डल केवल एक है, लैंग्वेज। तो हमें इन दोनों चीज के बीच में साम्य बैठाकर कविताओं को बताना होगा, उसकी लिंग्विस्टिक एज, उसकी मेंटल एज, मेंटल एज जैसा एक्सप्लेनेशन और लिंग्विस्टिक एज जैसी लिंग्विस्टिक पोएम, ध्यान रखना होगा इसका। The principle of graded structure and vocab should be strictly followed. Graded structure और वोकैब जो हमने पढ़ाई है वैसे ही ग्रेडेड स्ट्रक्चर वाली कविता और उसी स्तर के वोकैब वाली कविता बच्चों के लिए जरूरी है। अगर वो ना हुआ तो हम कभी भी उन एम्स या ऑब्जेक्टिव्स तक पहुंच ही नहीं पाएंगे जो एम्स या ऑब्जेक्टिव्स हमारे हैं। एम्स या ऑब्जेक्टिव्स सेट कर लेना बड़ी चीज नहीं है, एम्स या ऑब्जेक्टिव्स के हिसाब से ही कविताओं का चयन करना भी आवश्यक है। नहीं तो हम कभी भी उन एम्स या ऑब्जेक्टिव्स तक नहीं पहुंच पाएंगे जिनके लिए हमने उन कविताओं का चयन किया है। तो कविताओं का चयन भी बहुत आवश्यक है। लिंग्विस्टिक एज और मेंटल एज के बीच एक इक्विलिब्रियम बने और उस इक्विलिब्रियम को बनाते हुए चयन होना चाहिए कविताओं।